इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दे रखी है हमें यहाँ पर 12 सेंटीमीटर और हमें इस उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या को निकालना है। और यहाँ पर हमें चार ऑप्शन दे रखे हैं। इन चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। इसमें आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए। अगर आपको इसका फॉर्मूला पता होगा तो आप इसमें वक्रता त्रिज्या को आराम से निकाल लेंगे और एग्जाम में भी आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा, क्योंकि अक्सर एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इसी तरह के क्वेश्चन हमारे पूछे भी गए हैं 2017 में, 2018 में, 2022 में, 2024 में इसी तरीके के हमें क्वेश्चन पूछे गए हैं। बस यहाँ पर डिजिट चेंज कर दी गई है। कभी हमसे यहाँ पर फोकस दूरी पूछी है और कभी हमसे यहाँ पर वक्रता त्रिज्या पूछी है। तो आप इस तरीके के क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाएं। इस तरह के क्वेश्चन चार साल पूछे जा चुके हैं और इस साल भी इस तरीके के क्वेश्चन आ सकता है, तो आप इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर ले, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके के और भी क्वेश्चंस पर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो आगे देखते हैं हम इस क्वेश्चन को किस तरीके से सॉल्व करेंगे। और इस तरीके के और भी क्वेश्चंस पर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, उन वीडियोस को आप चैनल पर जाकर देख लेना। सबसे पहले जो हमें इस क्वेश्चन में दे रखा होगा उसको हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। हमें इस क्वेश्चन में उत्तल दर्पण की फोकस दूरी दे रखी है स्मॉल एफ बराबर 12 सेंटीमीटर और यहाँ पर हमें उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या को निकालना है जो कि होती है हमारी कैपिटल आर। इसके लिए आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी के बीच में कि इनके बीच में हमारा क्या संबंध होता है। तो वो फॉर्मूला आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख भी रहा होगा और ये फॉर्मूला मैं पहले भी बता चुका हूँ कि फोकस दूरी स्मॉल एफ बराबर हो जाएगा वक्रता त्रिज्या जो कि होती है हमारी कैपिटल आर अपॉन टू। अब इस क्वेश्चन में हमें वक्रता त्रिज्या आर की वैल्यू को निकालना है तो उसी हिसाब से हम फॉर्मूले को बना लेंगे। तो इसमें हमारा फॉर्मूला बन जाएगा वक्रता त्रिज्या स्मॉल आर बराबर टू इंटू फोकस दूरी। ये जो हमें दो दे रखा है ये हमारा डिवाइड में है, ये फोकस दूरी के साथ में मल्टीप्लाई में चला जाएगा। फिर हम यहाँ पर फोकस दूरी को रखकर यहाँ से वक्रता त्रिज्या को निकाल लेंगे। वो कैलकुलेशन मैं आपको आगे दिखा देता हूँ। जैसे मैंने फॉर्मूला बताया था वैसे ही यहाँ पर हमारा फॉर्मूला बन चुका है। वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर बराबर होगा फोकस दूरी इंटू टू। अब हम यहाँ पर फोकस दूरी को रख देंगे जो कि थी हमारे पास 12 सेंटीमीटर, 12 की 2 से मल्टीप्लाई हो जाएगी तो यहाँ पर वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर बराबर कितनी आ जाएगी हमारे पास 24 सेंटीमीटर। यानी कि इस क्वेश्चन में हमसे पूछ रखा था कि इस उत्तल लेंस की वक्रता त्रिज्या कितनी होगी, तो वो हो जाएगी हमारी 24 सेंटीमीटर। तो इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं जो कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ दिख ही रहा होगा कि अतः उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कैपिटल आर बराबर हो जाएगा 24 सेंटीमीटर और यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर भी हो जाएगा। अब हमें ऊपर चार ऑप्शन दे रखे थे, अब चारों ऑप्शन में से हम देख लेंगे किस ऑप्शन में हमें 24 सेंटीमीटर दे रखा है, तो उसको हम किस तरीके से लिखेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूं। तो ये जो हमारा 24 सेंटीमीटर है ये हमें चौथे ऑप्शन में दे रखा है, तो हम यहाँ पर लिख भी देंगे कि अतः जो हमारा चौथा विकल्प है वो हमारा सही है। अब मैं आपको आगे ऑप्शन भी दिखा देता हूं, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा कि हमें चौथे ऑप्शन में 24 सेंटीमीटर दे रखा है, तो यही इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन हो जाएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है इस साल के लिए, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाएं। और अगर इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और अगर आप इसी तरीके के और भी क्वेश्चन देखना चाहते हो, चाहे वो हमारे एक नंबर वाले हों, दो नंबर वाले हों या फिर तीन या चार नंबर वाले हों, तो इन सभी की मैंने एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना रखी है। उस प्लेलिस्ट में आपको सभी तरीके के क्वेश्चंस मिल जाएंगे और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप देख लेना। और इस प्लेलिस्ट को आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना।